हेलो स्टूडेंट्स, आज हम 10 लिटरेरी टर्म्स करेंगे 36 से लेकर 45 तक। इसमें कुछ तो ऐसे होंगे जिनमें आप वर्ड मीनिंग जो होते हैं डिक्शनरी वाले केवल एक ही वर्ड में आप याद कर लोगे, और कुछ जो है थोड़ा सा मुश्किल होंगे उनको मैं आपको डीपली समझाऊंगा। उनको अगर आप बुक से भी पढ़ोगे तो भी आसानी से समझ में नहीं आएंगे, तो मैं आपको सारे क्लियर करूंगा। पहले देखते हैं, बहुत ही आसान है, साइफर। साइफर मीन्स होता है, डिक्शनरी का मीनिंग गुप्त लिखावट, कुछ नहीं, शून्य। गुप्त लिखावट को देखते हैं, मान लीजिए एक पुरानी लैंग्वेज है, अब उसकी लैंग्वेज जो भाषा है वो आपको समझ में नहीं आई, तो उसे क्या कहेंगे हम, साइफर कहेंगे कि वो जो है साइफर है। और अगर आपने उसको डिकोड कर लिया तो वो क्या कहलाएगा, डिसाइफर। अर्थ निकालना, गुप्त लेख को पढ़ना, डिकोड करना। तो डिसाइफर होता है डिकोड करना, अर्थ निकालना, गुप्त लेख को पढ़ना, और साइफर होता है गुप्त लिखावट, कुछ नहीं, शून्य। नेक्स्ट देखते हैं सकम लकुशन। सकम लकुशन से मतलब होता है शब्द बाहुल्य। मीन्स एक सेंटेंस है, मैं वहां गया, अब आप इसको खूब खींच रहे हो, ठीक है, मैंने ऐसा देखा, वहां गया और फिर खींच दिया। अब क्या होगा, जब आप जब सेंटेंस को लंबा खींचते हो, एक छोटी सी बात को लंबा खींचते हो, तो उससे हम क्या कहते हैं, सकम लकुशन। सकम लकुशन को अगर हम कहें तो पेरीफ्रेसिस कहते हैं, बड़ा चढ़ाकर कहना। बड़ा चढ़ाकर का मतलब क्या है, एक सिंपल सी चीज को आप कई सेंटेंस में खींच दो। अब इसकी वजह से क्या होगा, जब सकम लकुशन का यूज करोगे तो क्या होगा, क्लैरिटी खत्म हो जाएगी। भाई एक सिंपल सी चीज है, मैं खाना खाने बाहर गया, अब आपने कहा कि मैं सोकर उठा था और मैंने सोचा चलो बाहर खाऊं, और फिर ऐसे ऐसे मैं हल्का सा बाहर बढ़ा, फिर रुक गया, फिर बाहर गया, फिर थोड़ा रुक गया। एक सिंपल सी चीज को आपने कई सेंटेंस में खींच दिया, मतलब एक ही कहना था। तो क्या हो गया, जो पढ़ने वाला है हो सकता है वो बिल्कुल क्लियरली ना समझ पाए, तो क्लैरिटी खत्म हो जाती है सकम लोकेशन की वजह से, जिसे हम पेरीफ्रेजेस भी कहते हैं। नेक्स्ट है क्लीशे। क्लीशे कहें दकियानुसी मुहावरा, चलन से बाहर मुहावरा। ऐसे कई एक सारे मुहावरे और लोकोक्तियां जो अब जो है यूज से बाहर हो चुकी, पुरानी है थी, ठीक है, अब उन्हें हम इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन कभी कभार जब आ जाती हैं तो उसे हम क्या कहेंगे, क्लीशे कहेंगे, दकियानुसी मुहावरा या चलन से बाहर मुहावरा। कॉकनी स्कूल, कॉकनी भाई नाम से पता लग रहा है, कॉकनी कर्कश, कॉकनी कर्कश, एक ऐसी साउंड जो हमारे कानों को अच्छी ना लगे। ये जो कॉकनी स्कूल है ये ग्रुप ऑफ पोएट्स है, इनमें कुछ पोएट्स को रखा गया था, खासकर रोमांटिक राइटर्स को, जिन पर आरोप लगाया गया कि इनके जो राइम है वो पुअर है। अच्छा, ये जो टर्म इस्तेमाल करा गया था डेरोगेटरी इस्तेमाल करा गया था, मींस अपमान करने के लिए करा गया था, क्रिटिसाइज करने के लिए, क्रिटिसाइज करने के लिए इस्तेमाल करा गया था, डेरोगेटरी टर्म है ये, अपमानित करने के लिए। और इसमें जिन राइटर्स को रखा गया था उसमें जॉन कीट्स को रखा गया, विलियम हेजलिट को और खासकर ली हंट को, इनको सबसे ज्यादा क्रिटिसाइज करा गया था। इन पर यह आरोप लगाया गया कि इनका जो राइम है, राइम के प्रति इनका पुअर टेस्ट है और इनके जो राइम मेलोडियस, इनके जो सुरीलापन है वो भी इनमें अच्छा नहीं है। और केवल जो कॉकनी ईयर है, मीन्स जिनके कान एक कर्कश ध्वनि को ही पसंद कर सकते हैं, वही इनकी पोम को एंजॉय कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम कहें तो कॉकनी ईयर या फिर कहें तो फॉल्स राइम। फॉल्स राइम क्या होती है, मीन्स राइम तो आपको पता होगा, जैसे लाइन है कार और फार, ये राइम है, राइम स्कीम है कार फार। यहाँ पे मान लो एक और वर्ड है जो इस कार से राइम कर रहा है, तो ये राइम हो गई। अब क्या हुआ कि एक जो पोएट है वो जबरदस्ती की राइम स्कीम यूज कर रहा है, कार का इसने फार ना लिख के जो है नियर कर दिया। अब कार और नियर कहीं से भी राइमिंग स्कीम में नहीं आता, लेकिन उसने यूज करा है, तो ये क्या कहलाएगा, फॉल्स राइम कहलाएगा। तो ये आरोप लगाया गया था इन पोएट्स पे कि इनका जो है ये फॉल्स राइम का यूज करते हैं और ऐसी राइम, फॉल्स राइम केवल कॉकनी ईयर को ही पसंद आएगी, हर कोई इस राइम को पसंद नहीं कर सकता। आप कहोगे भाई अगर हम बात करें जॉन कीट्स की, जॉन कीट्स में तो जो है राइम ठीक ठाक मिलती है, उनके में तो एक तरह सुरीलापन मेलोडियस है। जो जॉन कीट्स के शुरुआती और कुछ वर्ष हैं उनमें जबरदस्ती की राइम स्कीम राइम मिलती है, उनमें फॉल्स राइम मिलती है। तो इस वजह से इन्हें भी जो है जॉन कीट्स को भी इस स्कूल ऑफ पोएट्स में डेरोगेटरी तौर पे इन्हें रखा गया था। 1817 में जॉन लॉकर्ट थे, उन्होंने सबसे पहले इन जो है कॉकनी स्कूल ऑफ पोएट्स को जो था इन पर अटैक करा था और सबसे ज्यादा जो क्रिटिसाइज करा था वो ली हंट को करा था। ली हंट पे आरोप लगाया था कि भाई इनका जो है वो टेस्ट बहुत ही खराब है। तो जॉन लॉकर्ट ने सबसे पहले जो है इनको क्रिटिसाइज करा था और जिस मैगजीन ने क्रिटिसाइज करा था उसका नाम ध्यान रखिएगा, ब्लैकवुड मैगजीन। ये पूछा गया, ब्लैकवुड मैगजीन ने क्रिटिसाइज करा, ब्लैकवुड मैगजीन में जॉन लॉकर्ट ने क्रिटिसाइज करा था। यहाँ पे बाद में क्या हुआ, पर्सी बिश शैली जो थे रोमांटिक राइटर, उनको भी इसमें खींचा गया और कहा गया कि भाई ये भी कॉकनी स्कूल ऑफ पोएट में इन्हें भी रखा जा सकता है क्योंकि इनकी भी जो राइम है वो खराब है। लेकिन जो दूसरे पोएट्स हैं उन्होंने कहा भी ऐसा नहीं है, पर्सी बिश शैली की बात करें तो ये तो परफेक्ट सिंगिंग गॉड है, इनका तो बहुत ही अच्छी राइम होती है, इनका तो अगर हम पोम को पढ़ाएं तो पूरा ऐसा लगेगा जैसे सॉन्ग गा रहे हैं। तो पर्सी बिश शैली को जो था वो इसमें नहीं रखा गया, रखने की कोशिश करी गई लेकिन इस इनको नहीं रखा गया। तो कॉकनी स्कूल ऑफ पोएट जो है वो डेरोगेटरी टर्म अपमान करने के लिए इस्तेमाल करा गया था। ब्लैकवुड मैगजीन में सबसे पहले जो था एक इन पोएट्स को रखा गया था कि ऐसे पोएट्स जिनकी राइम स्कीम राइम पुअर होती है, और जॉन लॉकर्ट ने सबसे पहले इन्हें क्रिटिसाइज करा था। अब देखते हैं कलोफन। कलोफन क्या होता है? Publisher symbol. Publisher symbol means जब आप कोई बुक लेते हो तो उसमें सबसे पहले पहले पन्ने पर जो होता है नाम होता है, का नाम होता है, छोटा सा जो होता है राइटर का भी नाम होता है, और कहीं पे पब्लिशर का सिंबल भी होता है ताकि आपको पता लग जाए कौन सा पब्लिकेशन है। तो क्या होता है कि जो पहले बुक्स जो होती थी उनमें कलोफन होता था और जो कलोफन होता था वो बुक के आखिरी पन्ने पे होता था, लेकिन समय के साथ में थोड़ा चेंज हुआ और ये कलोफन जो होता है ये शुरुआती पन्ने पे या फिर पहले पन्ने के बाद में होने लगा। कलोफन का मतलब ये होता था कि पता लग जाए पढ़ने वाले को कि इसका पब्लिशर कौन है, कहाँ पे ये पब्लिश हुई है। तो कलोफन मीन्स कहेंगे पब्लिशर सिंबल। नेक्स्ट है कॉमिक रिलीफ। भाई रिलीफ तो पता होगा, रिलीफ होता है चैन और कॉमिक होता है कॉमेडी। ऐसा होता है जब आप ट्रेजेडी देखते हो, ट्रेजेडी स्टेज पे परफॉर्म करी जा रही है या फिर कोई आप ट्रेजिक मूवी देख रहे हो, तो क्या होता है उसे देखकर आपके अंदर आंसू आने लगते हैं और आपके अंदर एक ट्रेजिक इफेक्ट उत्पन्न होता है। ट्रेजिक इफेक्ट की वजह से क्या होगा, आपके अंदर आंसू आएंगे, आप थोड़ा रोने लगोगे।
अब थोड़ा सा आपका मन जो बोझिल होगा तो क्या होगा कि जो डायरेक्टर, मूवी के डायरेक्टर हैं या फिर कोई आप ट्रेजेडी स्टेज पर देख रहे हो, तो क्या होगा, तो कोई कॉमिक कैरेक्टर आएगा, मस्खरा आएगा, कॉमिक कैरेक्टर या कोई कॉमिक सीन आएगा, उसे देखकर आपके चेहरे पे हँसी आएगी, आपके आँखों से आँसू थोड़े गायब हो जाएँगे। फिर कुछ देर बाद दोबारा से आप जब उस ट्रेजिक मूवी को या ट्रेजेडी को देखोगे स्टेज पर, तो दोबारा से आपके अंदर ट्रेजिक इफेक्ट उत्पन्न होगा, आप दोबारा से आपके अंदर आँसू आएँगे। तो क्या होगा, इससे ट्रेजिक इफेक्ट बढ़ जाता है। आपको भी ट्रेजिक इफेक्ट कैसे बढ़ जाएगा? ऐसा है, आपने मीठा पिया, मीठे के बाद में कुछ कड़वा लो, तो कड़वापन जो है वो और ज्यादा बढ़ गया, क्योंकि आपने पहले मीठा पिया था। तो क्या हुआ कि आपने ट्रेजेडी देखी, ट्रेजेडी की वजह से आप थोड़ा रो रहे, अब आपके अंदर ट्रेजिक इफेक्ट आ गया। फिर आपने जो है कॉमिक सीन आया, कोई मस्खरा आया, अब आपके अंदर क्या होगा कि आपकी आँखों से आँसू गायब हो गए, आप हंसे थोड़ा। अब जब दोबारा से आप ट्रेजेडी देखोगे तो उसका असर बढ़ जाएगा, ट्रेजिक इफेक्ट बढ़ जाएगा। तो जो कॉमिक रिलीफ होती है, ये जो खासकर जो ड्रामा होते हैं, जो एक तरीके से ट्रेजिक ड्रामा होते हैं, उनमें इस्तेमाल कराया जाता था राइटर्स के द्वारा, ताकि जो देखने वाले हैं और जो स्टेज पर देख रहे हैं, जो पढ़ने वाले हैं, उनको थोड़ा सा हल्कापन महसूस कर सकें और ट्रेजिक इफेक्ट बढ़ सके। तो क्या होता था, इसमें कोई कॉमिक कैरेक्टर आता था, वो कॉमिक कैरेक्टर अपने डायलॉग के द्वारा थोड़ा सा हल्कापन क्रिएट कर देता, एक थोड़ा सा कॉमिक रिलीफ देता था। इस तरीके के जो होते, जब ये कॉमिक रिलीफ आते थे तो इनसे जो एक ड्रामा कहते हैं, कह सकते हैं उनका ट्रेजिक इफेक्ट या सीरियसनेस, सीरियसनेस बढ़ जाती थी। इसके एग्जाम्पल अगर हम लें तो हैमलेट जो प्ले है शेक्सपियर का, उसमें ग्रेव डिगर सीन है। ग्रेव डिगर जो है, जो कब्र खोदने वाले होते हैं, वो एक बहुत ही सीरियस काम कर रहे होते हैं, कब्र खोद रहे होते हैं, लेकिन जब वो बात कर रहे होते हैं तो ऐसे बात कर रहे होते हैं जैसे कि वो कोई कॉमिक कॉमेडी कर रहे हैं। तो हम जब उसे पढ़ रहे होते हैं तो थोड़ा सा ऐसा लगता है, हल्कापन महसूस करते हैं। उसी तरीके से एक दूसरा प्ले है शेक्सपियर का ही, मैकबेथ, उसमें जो पॉटर होता है, जब किंग डंकन का मर्डर हो जाता है तो पॉटर आता है पी, दारू पीकर, और वो गेट पर खड़ा होता है, तो जो वो डायलॉग बोलता है वो भी कॉमिक रिलीफ का काम करता है, उसमें भी कॉमेडी है। इसी तरीके से Romeo and Juliet, Romeo and Juliet में ट्रेजेडी से पहले क्या होता है, दो कैरेक्टर हैं, एक तो मर्कुटियो और ओल्ड नर्स, ये दोनों आपस में बातचीत करते हैं। तो जो आपस में जो बातचीत करते हैं इसमें भी कॉमेडी है। तो जो ट्रेजेडी होती है उसमें खासकर आपको कॉमिक रिलीफ मिलेगा। कॉमिक रिलीफ की वजह से आप थोड़ा सा हल्कापन महसूस करोगे, थोड़ा सा एंजॉय करोगे, और इसकी वजह से ट्रेजिक इफेक्ट या फिर कहें जो ट्रेजेडी की सीरियसनेस है, ट्रेजिक इफेक्ट या सीरियसनेस, वो बढ़ जाती है। नेक्स्ट है कंप्लेंट। कंप्लेंट तो पता होगा, शिकायत। अब प्लेंटिव पोएम मीन्स शिकायत वाली पोएम, शिकायत, शिकायत वाली पोएम। ऐसा है कोई राइटर है, कोई पोएट है, वो क्या होगा कि एक पोएम लिखेगा। ये खासकर पोएम जो होगी ये एक तरीके से मोनोलॉग होगी।
मोनोलॉग में क्या होगा, वो केवल अपनी बात करेगा, शिकायत करेगा कि भाई ऐसे ऐसे मैं किसी से प्यार करता हूँ, लेकिन वो मेरा जो है बिल्कुल रिस्पॉन्ड नहीं कर रही, ध्यान नहीं दे रही है, मैं उससे बात करना चाहता हूँ वो मिलती नहीं। तो शिकायत होती है इन पोम में, क्या होती है, शिकायत होती है अपने बिलव्ड के प्रति। और ये जो पोम लिखी जाती हैं ये एक शिकायत के लहजे में लिखी जाती है कि भाई मैं मिलना चाहता था लेकिन वो मुझे जवाब नहीं दे रही है, और दूसरी शिकायतें भी इस तरह से हो सकती हैं। चौसर ने जो लिखी थी कंप्लेंट, वो थी a complaint to his lady, और एक और लिखी थी the complaint of Chaucer to his empty purse. तो ये एक तरीके से कंप्लेंट प्लेंटिव पोएम है जिसमें चौसर जो है कंप्लेन करते हैं कि जो उनकी बिलव्ड है वो जो है उनके लव के प्रति बिल्कुल भी रिस्पॉन्ड नहीं करती, और इसमें जो होता है वो कारण बताते हैं, कारण की बात करते हैं कि क्या कारण है, वो किस वजह से पसंद करते हैं और वो क्यों जो है वो इससे दूरी बनाए हुए है। नेक्स्ट है कंसीट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और थोड़ा मुश्किल है। कंसीट को अगर हिंदी में मतलब देखें तो होता है घमंड। यहाँ पे कंसीट का एक मीनिंग याद कर लीजिएगा लिटरेचर में, फैंसीफुल मेटाफर। मेटाफर तो पता ही है आपको, फैंसीफुल कल्पनाशील। मेटाफर क्या होता है, जब दो अलग-अलग चीजों को एक माना जाता है। जैसे camel is a ship of desert, camel को क्या माना, शिप, डेजर्ट का ship, camel is a ship of desert. तो जो कंसीट होते हैं लिटरेचर में वो फैंसीफुल मेटाफर होते हैं, कल्पनाशील मेटाफर होते हैं। इनमें दो अलग-अलग चीजों को, बिल्कुल दो अलग-अलग चीजों को एक माना जाता है, उससे हम जो है कंसीट को कंसीट कहते हैं। यहाँ पर एक एग्जाम्पल हम लेंगे जॉन डन का, अ वेलडिक्शन फॉरबिडिंग मॉर्निंग। इसमें क्या कहते हैं जो, अ, जॉन डन है वो कंपेयर करते हैं कि जो दो लोग हैं, दो लवर हैं, वो ये कंपास है, कंपास के दो तरह हैं जो एक दूसरे से तो दूर हैं लेकिन कभी अलग नहीं हो सकते क्योंकि ऊपर बंधे हुए हैं और एक दूसरे के चारों ओर घूमते हैं। तो बिल्कुल दो अलग-अलग चीजें हैं, दो, दो लवर्स को क्या माना है, एक कंपास के पॉइंट की तरह माना है। तो कंसीट जो है एक तरीके का फैंसीफुल मेटाफर होता है जिसमें कंपैरिजन जो होता है वो बिल्कुल दो अलग लोगों, दो अलग-अलग चीजों के बीच में होता है। ये जो कंसीट होते हैं इनको हम दो कैटेगरी में रख सकते हैं, पेट्राकन और मेटाफिजिकल कंसीट। पहले देखते हैं पेट्राकन कंसीट। भाई पेट्राक आपने सुना होगा, पेट्राकन जो थे वो फोर्टीन सेंचुरी के इटालियन पोएट थे। इन्होंने जो सोनेट जो थे वो पॉपुलर करे थे, सोनेट इन्होंने लिखे थे फोर्टीन लाइंस के। तो पेट्राक ने जो सोनेट लिखे थे उसमें जो कंसीट यूज करे थे उनके नाम पर हमें पड़ा, उनके नाम पर पड़ा था पेट्राकन कंसीट। तो पेट्राकन कंसीट जो यूज करे थे पेट्राक ने, वो अपने सोनेट में यूज करे थे। अच्छा, ये जो सोनेट, ये जो कंसीट थे ये बहुत ही एक्सटेंडेड हुआ करते थे। एक्सटेंडेड से मतलब हो गया कि फोर्टीन लाइन का सोनेट है तो ये जो, ये जो मेटाफर होता था ये कई लाइनों में खिंचता था, चार लाइन, पांच लाइन, छह लाइन में खिंच सकता था। तो जब हम पोम को पढ़ते थे तो हमें लगता था कि भाई दो चीजों को कंपेयर करा गया है, और तब बाद में समझ में आता था अरे ये तो चार लाइन में जो है एक तरह एक्सटेंडेड मेटाफर है, चार लाइन में करा गया है कंपैरिजन। तो ये बहुत लंबे जो होता है इनमें कंपैरिजन करा जाता था और इस वजह से इन्हें एक्सटेंडेड मेटाफर भी कहा गया।
इसको कंपेयर, इसको बाद में क्रिटिसाइज करा जाने लगा, पेट्राकन कंसीट को क्रिटिसाइज करा जाने लगा क्योंकि ये थोड़े बोझिल होने लगे। इसमें जो कंपैरिजन होता था वो कई लाइन में होता था, तीन चार लाइन में कंपैरिजन चला जा रहा है, तो ये बोझिल से लगने लगे, इनको क्रिटिसाइज करा जाने लगा। शेक्सपियर ने एक जो है सोनेट लिखा था 130, 130 नंबर का सोनेट था, जिसमें मजाक उड़ाते हैं वो पेट्राकन कंसीट का, पेट्राकन कंसीट का मजाक उड़ाते हैं। कंसीट माने क्या हो गया, फैंसी, फैंसीफुल मेटाफर, एक कल्पनाशील मेटाफर, तो इसका मजाक उड़ाते हैं। अब दूसरा देखते हैं मेटाफिजिकल कंसीट की बात करें तो ये इससे भी दो कदम और आ गए। मेटाफिजिकल Conceit, Conceit तो पता है, मेटाफर कंसीट क्या होता है, फैंसीफुल मेटाफर, और मेटाफिजिकल कंसीट में क्या होगा, एक ऐसा मेटाफर जो बिल्कुल ही एक दूसरे से लेना देना ही ना हो। यहां पर हम जॉन डन का एक एग्जाम्पल लेंगे। जॉन डन ने क्या है, दो लवर की बात करी, दो लवर जो होते हैं वो सो रहे थे। अब क्या हुआ, दो खटमल आए, फ्ली आए, फ्ली आए और फ्ली ने जो है खून पी लिया, दोनों लवर का खून पी लिया, एक फ्ली ने दोनों लवर का खून पी लिया। अब जो फ्ली ने खून पिया दोनों लवर का, तो क्या हो गया, दोनों लवर का उसके अंदर मिलन हो गया। तो दो लवर का क्या माना है, एक फ्ली से कंपैरिजन कर दिया, एक खटमल से कंपैरिजन कर दिया दो लवर्स का, कि एक खटमल ने दोनों लवर का खून पी लिया, अब वो जो है उसके अंदर दोनों लवर आ गए। तो बिल्कुल अलग अलग चीजें हैं, कहीं से कोई तुकी नहीं है। तो जो पेट्राकन कंसीट थे उससे ये और ज्यादा दो कदम आगे थे। तो इसमें जो था बिल्कुल दो अलग अलग चीजें जिनका एक दूसरे को लेना देना ही नहीं होता था, उन्हें एक मान लिया जाता था। इसको बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज करा गया। क्रिटिसाइज क्यों करा गया? क्योंकि इनमें जबरदस्ती का कंपेयर, जबरदस्ती एक दूसरे से कंपैरिजन कराया जाता था। यहाँ पर जो सैमुअल जॉनसन थे उन्होंने क्रिटिसाइज करते हुए कहा था, ये एग्जाम में पूछा गया है, yoked by violence together. Yoked होता है जोड़ना। ये जो एक तरीके से मेटाफर होते हैं इनको जबरदस्ती योग कराया जाता है, वॉयलेंस, वॉयलेंस जबरदस्ती इनको जो है जोड़ा जाता है। जबरदस्ती ये जो मेटाफर है एक तरीके के मेटाफिजिकल कंसीट्स हैं, इनको जबरदस्ती जो है वो जोड़ा जाता है। बाई वॉयलेंस, वॉयलेंस के लिए जबरदस्ती इन्हें जोड़ा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं कन्फेशनल, कन्फेशनल पोएट्री पहले देखते हैं। कन्फेशनल वर्क होता है, उसी से कन्फेशनल पोएट्री बनती है। रॉबर्ट लाउल ने एक बुक लिखी थी लाइफ स्टडीज, ये पब्लिश हुई थी 1959 में। तो जो रॉबर्ट लाउल, ये याद कर लीजिएगा नाम, रॉबर्ट लाउल ने जो लाइफ स्टडीज लिखी थी 1959 में पब्लिश हुई थी। तो बाद में जो क्रिटिक्स थे, रिव्यूअर्स थे, उन्होंने जब पढ़ा तो उन्होंने कहा कि भाई ये जो वर्क है इसको हम कन्फेशनल वर्क कहेंगे, कन्फेशनल वर्क कहेंगे, क्योंकि इसमें जो रॉबर्ट लाउल हैं उन्होंने अपनी जो रहस्य हैं लाइफ के, जो उन्होंने किसी से शेयर नहीं करे थे, वो कन्फेशन करे हैं। ऐसी चीजें, ऐसी गुप्त चीजें जो इन्होंने किसी को नहीं बताई थी आज तक, वो कन्फेशन करी हैं। तो ये कन्फेशनल वर्क कहलाता है, कन्फेशनल पोएट्री। तो कन्फेशनल पोएट्री वो हो गई जिसमें कोई पोएट अपने लाइफ के जो खास एक्सपीरियंस है, जो उसने कभी किसी को नहीं बताए, वो हमें अपने वर्क में बताता है, वो शेयर करता है। जैसे सेक्सुअल एक्सपीरियंस को बता सकता है, अपनी दिमागी परेशानियों को बता सकता है, बीमारी को बता सकता है। अगर उसने कभी ड्रग ली हुई है जो कभी उसने कभी किसी को बताई हुई नहीं है, उसको बता सकता है। सुसाइड करने की कोशिश करी है तो वो हो सकता है इसको शेयर करे हमसे। तो ऐसी चीजों का कन्फेशन करता है जो उसने आज तक कभी किसी को बताई नहीं है, इस वजह से इसे कन्फेशनल पोएट्री कहते हैं। अगर कन्फेशनल पोएम्स की बात करें, किन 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 राइटर्स ने लिखी, तो एलन गिन्सबर्ग इन्होंने लिखी है, सिल्विया प्लाथ, इसका नाम जरूर ध्यान रखिएगा, एन सेक्सटन और कमला दास, ये बिल्कुल नाम ध्यान रखिएगा। कमला दास के जो कुछ पोएम है उसमें जो है कन्फेशनल पोएट्री हम कह सकते हैं, क्योंकि उन्होंने लाइफ के कुछ खास एक्सपीरियंस हैं जो उन्होंने कभी शेयर नहीं करे, वो अपने वर्क में जो है शेयर करें। यहाँ कर, यहाँ पर अगर हम बात करें कन्फेशनल पोएट्री की, तो ये बिल्कुल जो है अपोजिट है जो टी एस एलियट और न्यू क्रिटिक्स ने कहा था। टी एस एलियट और न्यू क्रिटिक्स ने क्या कहा था? टी एस एलियट जो थे उन्होंने ये कहा था कि जो पोएट्स हैं उनको कभी भी अपनी पर्सनैलिटी के बारे में नहीं लिखना चाहिए। इम्पर्सनैलिटी, इस वर्ड को ध्यान रखना, इम्पर्स अपोजिट है पर्सनैलिटी का उल्टा, इम्पर्सनैलिटी। अपने वर्क में अपनी पर्सनैलिटी का जिक्र नहीं करना चाहिए। जैसे रोमांटिक राइटर्स होते हैं उन्होंने हमेशा अपने बारे में बात करी, मैं ये यहाँ जा रहा हूँ, मैं वहां खा रहा हूँ, मैंने ये करा। तो उन्होंने क्रिटिसाइज करा रोमांटिक राइटर्स को, टी एस एलियट और न्यू क्रिटिक्स ने। उन्होंने कहा पोएट्स को हमेशा जो अपने बारे में बात नहीं करनी चाहिए, वो इम्पर्सनैलिटी होनी चाहिए। लेकिन जो कन्फेशनल पोएट्री होती है ये एक तरीके से अपने बारे में ही बात करती है, अपोजिट होती है जो टी एस एलियट ने कहा था, बिल्कुल उसका अपोजिट है, क्योंकि इसमें आप अपने बारे में ही बात करते हो कि मैं ये कर रहा हूं, मैं वो कर रहा हूं। अगर हम बात करें शुरुआती वर्क्स में, तो सेंट ऑगस्टाइन थे, उन्होंने 480 में, लगभग आज से कहें 1600 साल पहले एक वर्क लिखा था कन्फेशंस। ये जो नाम लिखा है कन्फेशंस, इससे आप ये मत समझना कि ये कन्फेशनल वर्क है। ये नाम लिखा था कन्फेशंस जिसमें वो अपने लाइफ के एक्सपीरियंस को बतलाते हैं, लेकिन कोई उन्होंने ऐसी चीज नहीं बताई है जो रहस्यमय हो, जो छिपी हुई हो। तो ऑगस्टाइन ने कन्फेशंस लिखा था, लेकिन इसे हम कन्फेशनल वर्क में नहीं रख सकते। इसी तरीके से जो रोमांटिक राइटर्स थे, रोमांटिक राइटर्स में वर्ड्सवर्थ हैं, कॉलरिज हैं, शैली हैं, कीट्स हैं। तो जैसे वर्ड्सवर्थ ने टिंटर्न एबी लिखी, कॉलरिज ने डिजेक्शन एंड ओल्ड लिखा। इनके वर्क को भी हम कन्फेशनल पोएट्री में नहीं लिख सकते, क्योंकि इन्होंने भी क्या लिखा है, मैं वहां गया, मैंने ये देखा, मैंने उसको ये करते हुए देखा। कहीं पर भी अपने जो छिपे हुए रहस्य हैं लाइफ के, वो शेयर नहीं करे हमसे। तो इनके वर्क को भी हम कन्फेशनल पोएट्री में नहीं रखेंगे। तो जरूर इसको ध्यान रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा गया है। लास्ट देखते हैं कनोटेशन एंड डिनोटेशन। पहले डिनोटेशन को देखते हैं। डिनोटेशन मूलार्थ। आपने डिक्शनरी में कोई मीनिंग देखा, जैसे ये रोज है, इसका मीनिंग देखा रोज क्या होता है, तो डिक्शनरी में आप मीनिंग देखोगे तो उसमें निकलेगा रोज जो है एक फूल है जिसमें से खुशबू आती है और इसमें कांटे भी लगे हुए होते हैं, तो और ये कई रंग का होता है, लाल रंग का ये मेनली मिलता है। तो ये डिक्शनरी का मीनिंग हो गया।
अब इसका कनोटेशन क्या हो गया? कनोटेशन मतलब भावार्थ, इसका जो छिपा हुआ मतलब है वो हो गया कनोटेशन। तो कनोटेशन इसका छिपा हुआ मतलब क्या हो गया? गुलाब। क्या होगा? गुलाब प्रेम का प्रतीक है, गुलाब लाइफ में जो है खुशबू फैलाने की बात करता है, तो ये छिपा हुआ मतलब होता है। दोबारा से एक और देखते हैं इसका एग्जाम्पल। डिनोटेशन जो डिक्शनरी का मीनिंग है, डिक्शनरी, डिनोटेशन जो डिक्शनरी का मीनिंग है। आपने डिनोटेशन डिक्शनरी में मीनिंग देखा सांप, सांप का मतलब क्या निकलेगा? ये रेप्टाइल है, रैंकर चलता है और ये जानवरों को खाता है, ये डिक्शनरी का मीनिंग हो गया। अब कनोटेशन का मतलब क्या हो गया? कनोटेशन का भावार्थ माने मतलब क्या हो गया? सांप का मतलब आपने देखा तो सांप का मतलब हो गया ऐसा व्यक्ति जो आपके पीठ पीछे बुराई करे, आपको नुकसान पहुंचाए, जो हमेशा आपका अहित चाहता हो, आपके पीठ पीछे खंजर भोंकना चाहता हो, उसका मीनिंग हो गया जो है कनोटेशन, मींस भावार्थ, छिपा हुआ मीनिंग। तो कनोटेशन होता है, कनोटेशन कहेंगे, कनोटेशन भावार्थ या छिपा हुआ मीनिंग, छिपा हुआ मीनिंग। जैसे घर, घर डिक्शनरी में देखा, घर लकड़ी का या ईंटों का बना हुआ मकान, ये हो गया डिक्शनरी वाला मीनिंग जहां पे आप रहते हो, ठीक है, ये हो गया डिनोटेशन। और कनोटेशन क्या हो गया? ऐसी जगह जहां पे आपको आराम मिले, जहां पे आप अपनी परेशानियों को भूल जाओ, तो वो क्या हो गया? घर का मतलब वो हो गया कनोटेशन। तो कनोटेशन जो होता है छिपा हुआ मीनिंग, भावार्थ, और डिनोटेशन मीन्स हो गया जो डिक्शनरी का मीनिंग होता है। तो स्टूडेंट्स उम्मीद करूंगा आपको अच्छे तरीके से ये वर्ड्स क्लियर हो गए होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.